सुप्रीम कोट ने इस बार दिवाली के अवसर पर पठाके फोड़ने का समय तै कर दिया है। इसके अलावा राजधानी में सिर्फ ग्रीन क्रेकर्स का इस्तमाल करने को ही कहा गया है। इसी को देखते हुए पठाकों को लेकर सक्ती बरती जा रही है। दिल्ली पुलीस ने 23 अक्टूबर से अब तक सहर के अलग-अलग हिस्सों में 3500 किलो ग्राम से अधिक पठाके जब्त किये हैं। और बिना लाइसेंस पठाके रखने के आरोप में 26 लोगों को गिरफतार किया है।